जै भारत साथियों, साथियों आज एक और खास वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं, अभी एक साथियों ने सवाल पूछा कि सर, राजरितिक भाशन देते समय क्या-क्या ध्यान रखता हैं, वैसे तो मैं इसके पर अलड़ी बहुत सारी वीडियो बना चुका था, ले मुझे लगा नहीं, रिवाइज होता रहना चाहिए, नई चीज़े आनी चाहिए, नया कंटेंड आना चाहिए, लोगों को नई बातें मिलती रहनी चाहिए, चार-पांच बातें बताबाँ, सबसे पहली चीज़ तो राजरितिक भाशन उबाऊनी होना चाहिए साथ, हाँ अगर आपको लगे आपकी आउडियंस, आपकी जनता उब रही है, आप उनको बोर कर रहे हैं, तो इससे पहले के वो बोर होने लग जाए, आप मनस्तियाग दीजिए, अगर राजरितिक भाशन में जनता एक बार आपसे डिसकनेक्ट फील कर ले, एक बार बोर होनी और वो एक आठ है, जनतास के साथ कनेक्शन पैदा हर किसी को नहीं करना आता है, हर कोई कर नहीं पाता, बहुत बढ़िया बढ़िया बोलने वाले भी अच्छे पॉलिटिकल वक्ता नहीं बन पाते, क्योंकि वो कनेक्शन पैदा नहीं कर पाते, उसको सीखिए, पहले तो वक्ता की निशानी यह है, उसे पता होना चाहिए, मेरी ओडियंस कम उससे बोर हो रही है, या कितनी देर के बाद वो लगता है कि अब डिसकनेक्ट फील कर रही है, उससे कम मेरी स्पीच होनी चाहिए, चाहे फ्रिक्वेंसी बार-बार हो जाए, लेकिन धूरेशन भर-बा बन सचा ही है, राजिनती भाष्णों में नॉलेज की जादा जरूरत में होती है, इन्फोमिशन की जादा जरूरत में होती है, प्रॉलम क्या आती है, लेक्चर नहीं है ये, लोग लेक्चर की तरह राजिनती भाष्ण देते हैं, और फिर ओडियंस जल्दी इसकनेक्ट फ कारण के अच्छी चीज के कदरदान कमी होते हैं अच्छी चीज हर किसी को पसंद आ जाए वल्गैरिटी डाली अभी गालियां डाली है देखे तुरंत मायराल होगा लेकिन बढ़िया चीज ज्यान वर्धक चीज जो उनके काम किया जाए उसका तो च्वाइज अलग हुई न लेकिन पॉलिटिकल स्पीचिज में जब हम पॉब्लिक रैली में हैं महाँ पर I am sorry to say ज़ादा नॉलेज की ज़रोत रही है नॉलेज कम दीजिए इंफरमेशन ज़ादा दीजिए और जितनी ज़ादा इंफरमेशन जितना बढ़िया तरीके से देंगे उसको इस तरह से पै बोड़ी लेंगवेशन ना दिखे नेगिटिव गैसर जो होते हैं वैसा तो जब आप प्रेनिम आएंगे तो सिखाएंगे लेग की मूवेंट कैसी होनी चाहिए अगर पोडियम नहीं है स्टेज खुला ए तो अगर पोडियम है तो आपकी हैंड मूवेंट क्या होनी चाहि अगर जनता को यह लगने लगा कि आप डर रहे हैं, भली है आप डर रहे हूं? फ़ोड़ा-बहुट बहुत होता है, इसमें कोई बुराई estem नहीं है, पता नहीं सुरम हाना लेंगविज में डिफ्रेंस आना पड़ेगा और पॉस्टिव बोडि लेंगविज को मिंटेन करना सिखना पड़ेगा पॉलिटिकल स्पीज के अलाओ बाकी सब जगा नेगिटिव बोडिय लेंगविज चलेगी आप पोडियम पे हाथ रखके ऐसे भी बैढ़ गए तो भी चल जाएगा आई-कॉंटर डिस्टर्ब हो गया तो भी चल जाएगा आपकी भी पिछ उप वोईज उतनी बढ़िया ने दे तो भी चल जाएगा आपने जारगन्स या लोकोगतिया मोहावरे इस्तमालने के तो भी चल जाएगा लेकिन पॉलिटिकल स्पीज में इसम नहीं पॉलिटिकल जाएगा तब क्योंकि औॉडियांस नहीं है आपको कोई सुननी रहा है आपको लगे कि कुलिग सुन रहे हैं आपके विपक्षी सुन रहे हैं स्पीकर सुन रहे हैं कोई नहीं सुन रहा बस हाँ आपको अपनी स्पीज देनी है और वहां तूदा पॉइंट अच्छा, पॉलिटिकर रैली है, तुम्हां जितना विस्तार से रख पाएं, जितना डिटेल में बता पाएं, ताकि आप 100% बताएंगे, तो 10-20% तो लोगों के दिमाग में जाएगा, और वो घर लियाते लियाते 1-2% तो लेकर रखेंगे, वरना पता चला, आपने दिया ही 10-5% तो घर तक पॉंस तो बचे काई कुछ नहीं, लेकिन ये चीजों का ध्यान रखना है, ये चौथी चीज है, एक और चीज जिसका ध्यान रखना होता है, अगर वाकई आपको अच्छा वक्चा बनना है, तो शुरुआत में अपनी स्पीच को शॉट रखें, गल्ती क् पॉंस पॉंस चलाजाता है, कि वक्ची जादा नॉलेजऑल नहीं है, इसको जादा जानकरी नहीं है, ये सिर्फ आ गया डिलिवर करने, ये आ गया स्पीस देने, लेकिन इस्पीस के लिए प्रेडन हनुद करना है, तो तयार करते समय भी ध्यान रखना है, कि सेम बात रि sequence बदल दिया, जो बात पहले थी, वो बात में थी, बीच में कुछ ऐसी सीज़ा add-on कर दी, जो वहाँ नहीं थी, वहाँ आगली जगा कुछ और add-on कर दी, जो वहाँ नहीं थी, बात एक कहीं गई होगी, तरीका अलग कर दिया गया होगा, चीज़ों को आगे पीछे कर दिया गया होगा, लोगों को लगेगा चारो जगा नहीं बात बताएगी, और यही यही अच्छे लीडर की, अच्छे पॉलिटिकल स्पीकर की, उसी quality है, उसके गुन है, उसकी पहचा ख़बर आजाती है, कई बार कोई गुद्धा बता जाता है, कई बार कोई पदादिकारी जिसके लिए बात करे होते हैं, वो पदादिकारी वहां नहीं होता है, कई बार कोछ और हो जाता है, कोई अचानक ख़बर आजाती है, अचानक कुछ एड़ों करना पड़ जाता है, लेकिन लोगों को लगना नहीं चाहिए कि आप prepare करके आए लेकिन आप mentally prepare होने चाहिए कि extempore कुछ हो जाएगा तो इस extempore में किस तरह से अपनी बात रखेंगे effective तरी के से किस तरह से अपनी बात रखेंगे आपका उदेशय क्या होना चाहिए आपका लक्षय क्या होना चाहिए कौन सा काम ऐसा जो अप सबसे बहतर कर सकते है आपका target क्या होना चाहिए झिस goal को आप पहले achieve करें आपका ultimate goal क्या होना चाहिए झबभी आपको लगे doubt है आईएगा बात करेगा मैं कोशिश करूँगा आपका एक roadmap बनाऊं आपको guide कर पाऊं और आपको आपकी शमता के साब से वो पद वो पृतिष्टा वो नाम दिला पाऊं जिसके आप हगदार हैं जो आप deserve करते हैं और अगर deserve नहीं भी करते होंगे तो पहले इस lag बनाये जाएगा कि आप deserving candidate बन जाएं first deserve then desire फिर हम desire भी करेंगे और फिर हम उसको achieve भी करेंगे फिर भी को doubt है कोई और सवाल है कुछ और पूछना चाहिए किसे और भी वीडियो चाहिए हो तो comment box में लिख सकते हैं आप मुझे बात करना चाहिए तो वीडियो के description जाएए पूर नमबर मिल जाएंगे दो चाहर पांच इन बात करिए मैं कोशिश करूँ आपको काई आज के लिए तना ही आपके उज़ो राज़ी भविशे के लिए हादिश शुब काम नाए जै हिन जै भारत